कार ने बदूआ मलदूरी और बाल मलदूरी खत्म करने के लिए कानून बनाया है ताकि बदूआ मलदूरी और बदूआ मलदूरी के खत्म किया जा सके लेकिन उत्तर प्रदेश में बदूआ और बाल मजदूरी लगातार जारी है ताजा मामला कुसी नगर जनपत के थाना पटेरवां सके इट भठे का है जहां पर नाबालिक बच्चों सहीद आठ मजदूरों से जबरन बदूआ मजदूरी कराई जा रही है इलहाबाद के रहने वाले मजदूर मेहदी ने आज फोन कर बताया कि वो पाँच महिने पहले कुसी नगर के एसके इट भठे पर सर्तों के अनुसार काम करने अपने आठ साथियों को लेकर आये थे वहाँ पर उन्हें पैसा मांगने के नाम पर जबरन बंधक बना लिया गया और उन्हें घर भी नहीं जाने दिया जा रहा है जब उन्होंने ईड़ भठा मालिक नब्बू से पैसे मांगे तो उन्हें जवरन मारा पीटा गया और उन्हें उनके उपर घर से भठे से बाहर निकलने के लिए प्रतिबन लगा दिया गया इस संबंद में हुआ आप कई अधिगारियों के पास अपनी आवाज पहुँचवाएं लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुआ बंदग बनाएगे मजदूर चाहते हैं कि उन्हें ततकाल भठे से मुक्त कराकर उनकी पूरी मजदूरी दिया जाए और आरोभी भठे के किलाव करवाई की जाए बीदियों देखने वाले सभी दर्शकों से अपील करते हैं कि आप इस कीम के दिखने वाले नम्मर फोन कर दबाव बनाएं ताकि मजदूरों के साथ नया हो सके मैं अमित लखना उत्तर प्रदेश से